यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे बहुत ही बड़ी कॉमेडी एक्टर Bharti Shingh के बारे में। Bharti Shingh टेलीविज़न की दुनिया की जानी मानी नाम है। किसी भी लोअर फैमिली के लिए यह इस ऊंचाई तक पहुंच पाना बहुत ही कठिन है, लेकिन Bharti ने कड़ी मेहनत के जरिए टेलीविज़न में दुनिया के बहुत बड़े मुकाम हासिल किए है। दोस्तों, इस वीडियो में हम Bharti Shingh के संघर्ष से सफलता तक की कहानी जानेंगे ही, साथ ही जानेंगे उनकी लव स्टोरी और भी कई इंटरेस्टिंग बातें। तो प्लीज़ वीडियो के एंड तक बने रहें। तीन जुलाई उन्नीस सौ छियासी को अमृतसर में हुआ था। आज करोड़ों दिलों पर राज करने वाली Bharti Shingh के लिए एक वक्त ऐसा भी था जब उन्हें गरीबी और बुरे वक्त का सामना करना पड़ा। इस बात का खुलासा खुद Bharti Shingh कई बार कर चुकी हैं। कई शो में Bharti ने बताया कि गरीबी से उनकी मां इतनी परेशान थी कि वह उन्हें गर्भ में ही ख़त्म कर देना चाहती थी। यही नहीं, अपनी बेटी को गर्भ में ख़त्म करने के लिए Bharti Shingh की मां ने दवाई भी खा ली थी, लेकिन जब उनका जन्म हुआ तो उनकी मां ने उन्हें बेहद प्यार से पाला, उनकी हर ज़रूरत का ख्याल रखा। गरीबी के बीच Bharti Shingh बचपन बीता। जब कॉमेडी स्क्रीन दो साल की थी, उन्होंने अपने पिता को खो दिया था। आज के डेट में कॉमेडियन Bharti Shingh किसी पहचान की मोहताज नहीं है। उन्हें इंडस्ट्री में कितने संघर्ष के बाद अपनी जगह बनाई है, इससे हर कोई वाकिफ है। Bharti Shingh लोगों को पल भर में गुदगुदाने हंसाने का दम रखती है, लेकिन हाल ही में कॉमेडियन के कुछ खुलासे सुनकर हर कोई हैरान है। दरअसल Bharti Shingh ने अपने पर्सनल लाइफ से जुड़ी कई राज शेयर किए हैं, जो शायद ही अब तक कोई जानता हो। Bharti Shingh के संघर्ष और अर्श से फर्श तक पहुंचने की कहानी किसी प्रेरणा से कम नहीं है। इसी दौरान उन्होंने बताया कि इस तरह वो अपने करियर की शुरुआत में अपनी मां के साथ सेट पर जाया करती थी। इसके पीछे की एक खास वजह है। हाल ही में मनीष पॉल के पॉडकास्ट चैट शो में Bharti Shingh ने अपनी पर्सनल लाइफ से जुड़ी कई बातें लोगों को साझा की है। Bharti Shingh ने बताया कि शो में अपनी मां के साथ लेकर जाती थी। लोगों द्वारा किए गए एक्शन वह कई बार समझ नहीं पाती थी। वो लगभग हर शो में अपनी मां को साथ लेकर जाया करती थी। उस समय पिता समान लोगों के साथ ट्रेवल करती थी, लेकिन मेरे साथ माँ हमेशा रहती थी। लोग कहते थे कि आंटी चिंता मत करिए, हम आपका ध्यान रखेंगे। मुझे मॉडर्न चीज़ों के बारे में बहुत कम जानकारी थी। किसी ने मेरी कमर पर हाथ रगड़ा, मुझे पता नहीं चला कि ये लड़कियों के लिए गलत तरह से छूना माना जाता है। जो कंडक्टर्स को आपको पैसा देते हैं, आपकी कमर पर हाथ रगड़ते हैं। मैं जानती हूँ कि यह अच्छी फीलिंग नहीं है, लेकिन वह मेरे अंकल समान होते थे, वह गलत नहीं हो सकते। मुझे यही हमेशा लगता था। मुझे लगता था कि मैं गलत हूँ, वह सही है। मैं उस समय नहीं जानती थी कि ये चीज़ें खराब होती है। Bharti Shingh उस वक्त करियर के शुरुआत में मुझे कुछ खिलाफ बोलने की अंदर से हिम्मत नहीं थी।
मैं जब अपने बारे में आवाज़ उठाना जानती हूँ, अपनी बॉडी के लिए लड़ाई करना जानती हूँ। लड़ाई करने की मेरे अंदर हिम्मत आ गई थी। मेरे अंदर हिम्मत यह बोलने की और पूछने की आप देख रहे हो। हम सब बाहर निकलते ही खुद की ज़िंदगी अपने मुताबिक जीते हैं। मैं खुद के लिए बोल सकती हूँ, उस समय जब मेरे साथ शो में ऐसा होता था तो मैं खुद का स्टैंड नहीं ले पाती थी। इसके पीछे बहुत बड़ी वजह है। जब मैं दो साल की थी तो उनके डेथ हो गई थी। मैंने नहीं देखा अपने पिता को। मेरे घर में उसका कोई फ़ोटो है, उनकी कोई तस्वीर भी नहीं है। मेरे बहन और भाई पिता का प्यार मिला, लेकिन मुझे कुछ नहीं मिला। लेकिन मुझे तो अपने भाई तक का प्यार नहीं मिला, क्योंकि सब अपने अपने कामों में बिजी थे। Bharti सिंह पर्सनल लाइफ को लेकर खूब सुर्खियां बटोरती हैं। Bharti Shingh के उनके पति हर्ष लिम्बाचिया को एक साथ खूब पसंद किया जाता है। दोनों साथ में न सिर्फ अच्छे दिखते हैं बल्कि इतनी जोड़ी भी एक आदर्श जोड़ी कही जाती है। हर्ष और Bharti की पहली मुलाकात रियलिटी शो कॉमेडी सर्कस में हुई थी। कॉमेडी सर्कस में Bharti कंटेस्टेंट थी, जबकि हर्ष लिम्बाचिया एक स्क्रिप्ट राइटर थे। कॉमेडी सर्कस में दोनों मिले और दोनों में काफ़ी अच्छी दोस्ती हो गई। कुछ साल तक इन दोनों का रिलेशनशिप चला। हर्ष लिम्बाचिया ने दोस्ती के एक साल बाद Bharti Shingh से अपने प्यार का इजहार किया था। Bharti Shingh ने उनका प्रपोजल देखा तो वह खुशी से फूली नहीं समा रही थी, बल्कि उनको ये भी यकीन नहीं था कि वह उनसे प्यार कर सकते हैं। हर्ष वाकई उनको पसंद करते थे, उनसे प्यार कर सकते थे और उनकी शादी करना चाहते थे। लेकिन Bharti अपने मोटापे की वजह से यह सोचती थी कि कोई भी पतला स्मार्ट लड़का उन्हें प्यार क्यों करेगा, इसीलिए वह प्यार मोहब्बत के बारे में ज़्यादा नहीं सोचती थी, न ही उसकी राजकुमार की ख्वाहिशें थी। प्यार और शादी के फैसला करने के बाद दोनों की मुश्किलें आसान नहीं थी। जिस तरह से फिल्मों में इमोशनल सीन और हीरो हीरोइन की शादी में रुकावटें आती है, उसी तरह Bharti और harsh की लव स्टोरी में भी दोनों के घर वाले विलेन बन गए थे। हर्ष और Bharti ने जब अपने अपने घर वालों को एक दूसरे में बताया तो दोनों के घर वाले ने इस रिश्ते से इनकार कर दिया था। शादी के खिलाफ थे, लेकिन और हर्ष ने हार नहीं मानी, वह अपने इरादे पर अटल थे। यहाँ Bharti भी अपने परिवार से लड़ रही थी कि उन्हें हर्ष ही चाहिए। तब इनके सच्चे प्यार के आगे दोनों परिवारों की हार माननी पड़ी और Bharti Shingh और हर्ष लिम्बाचिया की शादी के लिए राजी होना पड़ा। सात साल रिलेशनशिप में रहने के बाद हर्ष और Bharti ने मई 2017 में सीक्रेटली शादी की थी। दोनों ने एक जून को सभी को एक गुड न्यूज़ दी थी। फिर महीनों बाद दोनों ने अपनी शादी के डेट की अनाउंसमेंट की। Bharti और हर्ष ने 3 सितंबर 2017 को शादी की थी। दोनों की शादी को पाँच साल हो गए हैं। Bharti अपने वजन के बारे में हमेशा मीडिया के सामने खुल के बोलती है। वो अपने वजन के बारे में बात करने से कभी हिचकिचाती नहीं है। मीडिया से बातचीत के दौरान Bharti ने बताया था कि सोचती है कि मैं मोटी हूँ और मेरे घर वाले कोई मोटा सा लड़का ढूंढकर मेरी शादी कर देंगे। पर हर्ष ने पहली बार जब I love you लिखकर भेजा तो मैं समझ नहीं पाई कि ये स्क्रिप्ट का हिस्सा है या फिर सच है।
Bharti ने बताया था कि हर्ष और पतले सख्त की तो तस्वीरें भी मेरे दिमाग में नहीं थी, लेकिन उसने मुझे प्यार करना सिखा दिया। वह दूसरी ओर हर्ष का कहना है कि Bharti मेरे लिए परफेक्ट है, मोटे और पतले से क्या होता है, Bharti दिल की बहुत अच्छी है, मैं उसके चेहरे और पर्सनैलिटी से प्यार करता हूँ। बीते दिनों comedy king Bollywood drugs case को लेकर सुर्खियों में थी। दरअसल बॉलीवुड अभिनेता सुशांत सिंह राजपूत की मौत के बाद ड्रग्स को लेकर हुए खुलासे के बाद नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो लगातार इंडस्ट्री में ड्रग्स को लेकर नजर बनाए हुए है। नवंबर 2020 में एनसीबी ने Bharti Shingh के घर पर छापा मारा था, जहां से एनसीबी की टीम को कुछ मात्रा में ड्रग्स बरामद हुई थी, जिससे Bharti और harsh कुछ दिन के लिए जेल गए थे, लेकिन दो दिन बाद उनको बेल मिल गई थी। तो दोस्तों, ये Bharti Shingh और harsh Limbachiyaa से जुड़ी ये कहानी आपको कैसी लगी? अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को शेयर ज़रूर करें।